अब आप अपनी GST की Annual Return यानी कि GSTR9 को ऑफलाइन यूटिलिटी के द्वारा बना सकते हैं। इसके लिए टूल को उपलब्ध करा दिया गया है, जिसके बारे में कि हम इस GST न्यूज़ में डिस्कशन करेंगे। रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए। GST के Annual Return यानी कि GSTR9 को फाइल करने के लिए ऑफलाइन टूल को अवेलेबल करा दिया गया है। इसके लिए आपको G S T dot G O V dot in portal पर जाना है। यहाँ पे लॉगिन करने की आवश्यकता नहीं है, आप बिना लॉगिन किए डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे डाउनलोड सेक्शन में जाना है, ऑफलाइन टूल में जाना है। यहाँ पे GSTR9 offline tool दिया गया है, इसे आपको क्लिक करना है, जिसके बाद कि आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। GSTR9 एक एक्सेल बेस्ड टूल है। ये ऑफलाइन टूल की यूटिलिटी उपलब्ध कराई गई है। ये वर्जन 1.0 है आज की डेट में जो हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पे डाउनलोड लिंक दिया गया है, आप इसे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। GSTR9 को फाइल करने के लिए ऑफलाइन टूल के द्वारा आपके पास विंडोज़ 7 एंड अबव होना चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम, और Excel Microsoft Excel 2007 and above होना चाहिए। जब आप इस ऑफलाइन यूटिलिटी को डाउनलोड कर लेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे एक्सट्रैक्ट here button पे क्लिक करना है, जिसके बाद के ये जो यूटिलिटी है एक्सेल फॉर्मेट में आपके सामने आ जाएगी। आपको इसे डबल क्लिक करके ओपन करना है। जैसे ही आप इस ऑफलाइन यूटिलिटी को ओपन करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ मैक्रोज इनेबल करने हैं। सबसे ऊपर में आपको ये मैसेज दिखाई देगा, यहाँ पे आपको मैक्रोज इनेबल करने हैं। उसके बाद ही आप जो आगे की प्रोसेसिंग है इसमें कर सकते हैं, यानी कि जो डेटा है वो एंटर कर पाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले आप नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे रीडमी की फ़ाइल दी गई है। नीचे यहाँ पे ये इंस्ट्रक्शन है GSTR9 को फाइल करने के लिए, आप इन्हें ध्यान से पढ़ लें। जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है कि GSTR9 की इस ऑफलाइन यूटिलिटी में सभी वर्कशीट को एंटर करना मैंडेटरी नहीं है, यानी कि डेटा एंटर करना ज़रूरी नहीं है। यदि आपका कोई डेटा नहीं है किसी शीट में तो आप उसे खाली भी छोड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको जो डिटेल एंटर करनी है टेबल वाइज यहाँ पे नीचे दिए गए हैं। सबसे पहले ये होम रो है, उसके बाद आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल है, आईटीसी अवेल्ड है, आईटीसी रिवर्सल आपको करना है, अदर आईटीसी के यहाँ पे टेबल दिए गए हैं। तो अकॉर्डिंगली यहाँ पे आप टेबल्स को रेफ़र कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे होम टैब में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि GSTR9 की जेसन फाइल जो GST portal से डाउनलोड होगी उसे आप यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा जब जेसन फाइल यहाँ से जनरेट करेंगे आप तो आपको ये बटन दबाना है जनरेट जेसन फाइल, ताकि आप इस जेसन फाइल को GST portal पर अपलोड कर सकें। यदि GST portal पर अपलोड करते हुए आपकी कोई एरर आ जाती है फाइल में तो वहाँ से आपकी जिप फॉर्मेट में फ़ाइल जो है एरर फाइल वो आप डाउनलोड कर सकते हैं GST portal से, जिससे कि आप इसे यहाँ पे ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे बटन दिया गया है open downloaded error JSON files.
इसके अलावा हर शीट में जैसे ही आप डेटा एंटर कर देंगे तो यहाँ पे वैलिडेट करना होगा आपको डेटा। हर शीट में ये जो वैलिडेशन का बटन है वो दिया गया है, आपको वैलिडेट करना है। GSTR9 को किस प्रकार प्रिपेयर करना है इसके बारे में यहाँ पे जो सबसे पहले वाली शीट है उसमें इंस्ट्रक्शन दी गई हैं। यानी कि सबसे पहले तो आप ये ये इंश्योर करना है कि GSTR9 का जो ऑफलाइन टूल है वो लेटेस्ट वर्जन हो आपके पास। इसके लिए आपको GST portal से जाना है, GST portal पर जाकर लेटेस्ट वर्जन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप GSTR9 का एक्सेल ऑफ की ऑफलाइन यूटिलिटी को ओपन करेंगे तो उसके बाद आपसे ओपन सेव्ड वर्जन पूछा जाएगा। यहाँ पे आपको येस या फिर नो करना है। यदि आप येस करते हैं तो जो पुराना आपने सेव किया हुआ डेटा है ऑफलाइन टूल में वो अवेलेबल हो जाएगा। यदि आप यहाँ पे नो करेंगे तो जो ऑफलाइन टूल में सेव डेटा होगा पहला पुराना वो आपके पास अवेलेबल नहीं होगा, आप उसे रिकवर नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको होम शीट में सबसे पहले यहाँ पे GST नंबर डालना है और फाइनेंशियल ईयर डाल लेना है। उसके बाद आपको जो फील्ड है वो एंटर करनी है। आपको ये इंश्योर करना है कि सबसे पहले आपको GST portal से GSTR9 का जेसन फाइल जो है वो डाउनलोड कर लेनी है और यहाँ पे आपको ओपन का बटन दिया गया है, ओपन GSTR9 JSON file जो आप GST portal से डाउनलोड करेंगे उसे आपको यहाँ पे आके ओपन करना है। उसके बाद ही आप जो है GSTR9 से जेसन फाइल को जनरेट कर पाएंगे, क्योंकि जो डेटा होगा ऑटो ड्राफ्टेड डेटा वो ऑटोमेटिकली इस शीट में फिल हो जाएगा। GST portal से GSTR9 के जेसन फाइल को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको सबसी टैब में जाना है। यहाँ पे रिटर्न दी गई है, रिटर्न के अंतर्गत annual return है, आपको इसे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप फाइनेंशियल ईयर जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे कि यहाँ पे GSTR9 की टैब आ गई है। यहाँ पे आपको प्रिपेयर ऑफलाइन बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रिपेयर ऑफलाइन बटन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पे डाउन अपलोड का बटन है और डाउनलोड का, आपको यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है और यहाँ पे GSTR9 data दिया गया है। यहाँ से आपको जेसन फाइल को जनरेट करना है और डाउनलोड कर लेना है। इस प्रकार हमने GST portal से GSTR9 की ये जिप फाइल जो है डाउनलोड कर ली है जेसन फाइल की। यहाँ राइट क्लिक करके हमने इसे एक्सट्रैक्ट कर लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डॉट जेसन फाइल यहाँ पे जो है वो एक्सट्रैक्ट हो गई है। अब इस फाइल को आपको अपनी एक्सेल की ऑफलाइन यूटिलिटी में GSTR9 की इंपोर्ट करना है। इस प्रकार हमने यहाँ पे open downloaded GSTR9 JSON file इस बटन पे क्लिक करके जो जेसन फाइल है उसे इंपोर्ट कर लिया है और हमें यहाँ पे ये सक्सेस मैसेज आ गया है कि जेसन फाइल को सक्सेसफुली इंपोर्ट कर लिया गया है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हर शीट में जो डेटा है वो जेसन फाइल से यहाँ पे ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो गया है। ये जो ग्रे सेल यहाँ पे आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं इन्हें एडिट नहीं किया जा सकता। इसके अलावा जो ये सेल दिए गए हैं उन्हें आप एडिट कर सकते हैं। इसी प्रकार हर शीट के अंदर जो डेटा है वो आप चेक कर सकते हैं और यहाँ पे आप जो डेटा है वो एंटर करने के बाद शीट को वैलिडेट करेंगे। यहाँ पे कितना आईटीसी आपने अवेल किया है ये शीट है। यहाँ पे जो डेटा GST 3B में आ रहा है GST Portal पर, वो तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो गया। अब इसकी यहाँ पे आपको बाइफर्केशन देनी है कि इनपुट से रिलेटेड कितना है, कैपिटल गुड्स से रिलेटेड कितना है, इनपुट सर्विस से रिलेटेड कितना है। तो आपको हर शीट के अंदर ये डेटा जो है वो एंटर करना है। यहाँ पे आईटीसी रिवर्सल का अगली टैब है, यहाँ पे कितना आप आईटीसी रिवर्स कर रहे हैं वो फिगर आप यहाँ पे एंटर करेंगे। ये अदर आईटीसी का टेबल है, यहाँ पे आप अदर आईटीसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है वो डालेंगे। यहाँ पे जो GSTR 2A के अकॉर्डिंग इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो गई है। इसके अलावा जो ITC availed available but not availed की फिगर आप यहाँ पे डालेंगे, आईटीसी अवेलेबल बट इनएलिजिबल ये फिगर आप यहाँ पे डालेंगे। उसके अगला टेबल जो है वो टैक्स पेड का है। जो टैक्स पेड हमने किया है GST Portal पे वो यहाँ पे फिगर जो है ऑटो पॉपुलेट हो गई है, इसे एडिट नहीं किया जा सकता। ये जो ग्रे सेल्स आप अपनी स्क्रीन पर देख रही हैं। इसके अलावा जो अगला सेल है, वो अगली शीट है, वो है प्रीवियस ईयर ट्रांजैक्शन जो आपने नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में रिपोर्ट की है उसकी डिटेल आपको यहाँ पे एंटर करनी है। उसके बाद अगली जो टैब है वो डिफरेंशियल टैक्स की है, यानी कि जो ट्रांजैक्शन आपने पिछले फाइनेंशियल के अगले फाइनेंशियल ईयर में डिक्लेयर की है उसकी वजह से जो टैक्स का इम्पैक्ट आया है वो वो यहाँ पे आप दिखाएंगे। इसके अलावा अगला जो टैब है डिफरेंशियल टैक्स का आप यहाँ पे दिखा देंगे। तो डिमांड एंड रिफंड की टैब है, यहाँ पे जो टोटल रिफंड आपने क्लेम किया है, रिफंड सैंक्शन किया गया है, रिफंड रिजेक्ट किया गया है, refund pending, total demand of taxes, total taxes, उसकी डिटेल यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद जो अगला टेबल है वो है information on supply received from composition tax payer deemed supply under section 143 goods sent on approval basis, ये डिटेल आपको यहाँ पे देनी है। अगला जो टेबल है वो H S N wise outward supply की समरी आपको यहाँ पे देनी है। ये जो H S N wise summary आपको यहाँ पे देनी है ये गुड्स और सर्विसेज दोनों के केस में ही देनी है, क्योंकि यदि आप फर्स्ट शीट पे जाएंगे, सबसे फर्स्ट शीट पे, तो वहाँ पे आपको ये इन्फॉर्मेशन में क्या फिल करना है वो आपको यहाँ पे हर शीट में जो टेबल दिया गया है वहाँ पे आपको क्या फिल करना है, instructions यहाँ पे दी गई हैं, आप इन्हें रेफ़र कर सकते हैं। ये H S N wise outward supply में क्या फिल करना है, H S N wise inward supply में क्या फिल करना है यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे बताया गया है कि सर्विसेज के केस में आपको जो यूनिट ऑफ क्वांटिटी मेंशन करनी है उसमें आप अदर सेलेक्ट करेंगे और यूनिट क्वांटिटी में आप जीरो एंटर करेंगे। इसी प्रकार इनवर्ड सप्लाई में आपको सर्विसेज के केस में भी एच एस एन कोड देनी है कि कितनी सर्विसेज आपने ली है, लेकिन जो क्वांटिटी है वहाँ पे आपको अदर सेलेक्ट करना है और यूनिट ऑफ क्वांटिटी जो होगी, जो क्वांटिटी की मेजरमेंट है उसमें आपको जीरो एंटर करना है। जब आप अपनी GSTR9 को बना लेंगे तो उसके बाद आपको generate JSON file to upload button पर क्लिक करना है और जेसन फाइल को यहाँ से सेव कर लेना है, जिससे कि आप GST Portal पर अपलोड करेंगे। यहाँ पे हम आपको बता देना चाहते हैं कि यदि आप एक बार अपने GSTR9 को GST Portal पर अपलोड कर देते हैं तो आप उसके बाद उसे रिवाइज़ नहीं कर पाएंगे, इसलिए आप अपनी GSTR9 को ध्यान से बनाएं।
उसके बाद आपको GST पोर्टल पर लॉगिन करना है, सर्विस टैब में जाना है, रिटर्न में जाना है और annual return पर क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे फाइनेंशियल सेलेक्ट कर लेंगे 2017-18। उसके बाद आपको यहाँ पे annual return GSTR9 की टाइल में प्रिपेयर ऑफलाइन बटन दिया गया है, इसे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस बटन को क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपलोड दिया गया है, यहाँ पे आपको फाइल को चूज़ करना है, जेसन फाइल को, और अपलोड कर देना है।
यदि आप टैक्स के बारे में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट को रेफ़र कर सकते हैं। यहाँ पे Topic wise वीडियो दिए गए हैं जिन्हें कि आप रेफ़र कर सकते हैं।
GST, टैक्स और फाइनेंस के रेगुलर अपडेट के लिए आप Taxheal की मोबाइल ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। आज की GST की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी GST की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ।